Hello friends and welcome back to Chikki's biology another video tutorial. Today I am going to discuss about what is the best career options after BSC Geology course. अगर आप लोगों ने BSC Geology course किया है, तो आप लोगों के लिए क्या यहाँ पे best career options हो सकते हैं? क्या best career opportunities आप लोगों के लिए यहाँ पे हो सकती हैं? यह आज मैं आप लोगों के साथ मैं आप दिसक्स करूँगा. तो friends, आप लोगों ने अगर BSC Geology course किया है, तो आप लोगों के लिए यह वीडियो काफी helpful होने वाली है. So, इस वीडियो को आप लोग स्टार्टिंग से लेके end तक देखें, इस वीडियो को आप लोग इस वीडियो को skip करते हैं, तो आप लोगों को इस वीडियो से रिलेटिड जो मैं आप लोगों के साथ में नॉलिज शेयर करूँगा, वो आप लोगों को यहाँ पे नॉलिज नहीं मिल पाएगी, और आप लोग इस वीडियो का अच्छे से अंडरस्टैंड नहीं कर पाएगे. तो आप लोगों के लिए जो एक स्पेसिविक डोमेन हैं, आप लोगों के लिए यहाँ पे स्पेसिविक टाइप में हम लोग अपना जो हमारा टोपिक है आज का उसको यहाँ भी डिसकस कर लेते हैं. Friends, jobs directly related to your degree include, आप लोगों की डिगरी से जो यहाँ पे job 100% related हैं, उनके बारे में हम यहाँ आप फर्स्टै डिसकस करते हैं. तो आप लोग ecologist बन सकते हैं after BSC Geology course, आप लोग environmental consultant आप लोग बन सकते हैं, आप लोग field trials officer बन सकते हैं, आप लोग marine scientist बन सकते हैं, आप लोग nature conservation officer बन सकते हैं, आप लोग physician associate बन सकते हैं, आप लोग research scientist बन सकते हैं, life sciences stream में आप लोग जू की पर बन सकते हैं आप लोग जू लोजिस्ट बन सकते हैं तो यह जो मैंने आप लोगों के साथ में यहाँ पर career options जो मैंने discuss किये आपके course के regarding यह सभी आप लोगों की एक तरह से जो jobs आप लोग करेंगे jobs directly related to your degree आप लोगों की degree से related यह jobs है जो मैंने आप लोगों के साथ में आप लिसकस की अब लोग बात करते हैं अपने जो हमारे मैंने बताया था कि आप लोगों को मैं एक और यहाँ पर आप लोगों के साथ में आउट लाइन डिसकस करूंगा तो जोपस वेर योवर डीडी वुड भी यूसपूल तो यह हमारा यहाँ पर नेक्स्ट पॉइंट है जिस पर हम लोग डिसकस करेंगे तो फ्रेंड अनिमल फीजो थरेपिस्ट आप लोग बन सकते हैं आप लोग बायो मेडिकल साइंटिस्ट बन सकते हैं आप लोग इन्वाय बाइट बायोडोजिस्ट बन सकते हैं आप लोग टोक लोगों लोगों की डिगरी वुड बी यूसपूल होसकती है वहाँ पे ये आप लोगों की jobs है, ये आप लोगों की degree के साथ में जो directly related jobs है, ये वो jobs नहीं है, वो हमारी, जो मैंने आप लोगों की साथ में पहले जो discuss की jobs, वो हमारी jobs है, जो आप लोगों की degree के साथ में direct related है, तो friends से आप लोगों यहाँ पे भी जा सकते हैं, बट यहाँ आप लोगों की जो priority है, वो second priority है, first आप लोगों को महीं पर एक तरह से try करना चाहिए, jobs के लिए, तो friends, आप लोगों को क्या skills अपने अंदर लाने है, क्या skills आप लोगों को develop करने हैं, कि आप लोग इन सभी jobs को पा सकें, इन सभी jobs में आप लोग जा सकें, इन सभी jobs को आप लोग achieve कर सकें, तो friends, आप लोगों को skills को अपने यहाँ पे एक तरह से उनमें improvement लाना है, अपनी skills को आप लोगों को यहाँ पे improve करना है, तो आप लोगों को जो आपका first skill है, अगर आप इन में से कोई भी एक जोग करना चाहते हैं जो आप लोगों का first skill है उस skill को आप लोगों को यहाँ पर improve करना पड़ेगा और वो skill है analytical skills आप लोगों को अपने analytical skills में improvement लाना पड़ेगा आप लोगों को अपने analytical skills को यहाँ पर improve करना पड़ेगा data handling skills data handling skills हमारे यापे second skill है जिस skill को आप लोगों के improve करना है आप लोगों को return communication skills में भी यहाप improvement लाना पड़ेगा आप लोगों को presentation and oral communication skills में सुधार लाना पड़ेगा उनमें आप लोगों को एक तरह से सामने निखर के आना पड़ेगा तब ही आप लोग इन सभी jobs को पा सकते हैं और इन सभी jobs को पाने के बाद आप लोग easily अपना work को आपे कर सकते हैं जो हमारा last skill है जिस skill को आप लोगों को improve करना है वो skill है project management आप लोगों को आना चाहिए project management skills आप लोगों के अच्छे होने चाहिए आयो friends ये वीडियो आप लोगों के लिए helpful होगी इस वीडियो से related अगर आपका कोई question आपकी कोई query है तो उसको वीडियो की नीचे comment box में type करना नहीं भूले मैं आपकी हर एक problem को solve करने की process करूँगा और अगर आप लोग चाहते हैं कि मैं future में आप लोगों को ऐसी वीडियो प्रोवाइड कराता रहूं तो please friends मेरे चैनल को subscribe करना नहीं भूले thank you friends आपकी क्षैनल का पर आपकी करते हैं